Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो सुबह के करीब नौ बजे के आसपास का टाइम होगा, तो यहाँ पास मैंने रख दिया चाय बनने के लिए, साथ में बन रहे हैं पराठे और बना के रख दिया है अंडा भुजी। तो अंडा भुजी पराठा और चाय आज का ब्रेकफास्ट होने वाला है। और सुबह से मैंने ब्लॉग स्टार्ट भी नहीं किया था, चलो आज ब्लॉग भी स्टार्ट कर लेती हूँ इसी टाइम से। तो चलिए फटाफट से नाश्ता बनाते हैं। और संडे है, बच्चे अभी सो रहे हैं, बाकी के सब अपने अपने काम में कोई कहीं कोई कहीं लगा हुआ है। तो जो हमारा काम है सबसे पहले होता है ब्रेकफास्ट का ही, कि बना लेते हैं ना तो फिर पूरा दिन के लिए मतलब ब्रेकफास्ट बन जाता है तो फुर्सत रहते हैं। तो चलिए जल्दी से बना लेते हैं और फिर देखते हैं कि क्या करना है। और कल कपड़े मैंने धुले थे, तो कल के ना कपड़े बिल्कुल भी मौसम अच्छा करके नहीं रखा है। अगर बारिश थोड़ा बहुत मौसम खुलेगा, बारिश तो नहीं हुई है और मौसम कल से ना एकदम कोहरा टाइप से करके रखा हुआ है। मौसम खुलेगा तो कपड़े फैलाऊंगी। मैंने टोकरी में भर के ना कल के सारे कपड़े रख दिए थे और कल लेट कपड़े भी मैंने करीब दो बजे के आसपास धुले थे, क्योंकि हल्की हल्की धूप खिलने लगी थी। तो चलिए बना लेते हैं पराठे, नाश्ता कर लेते हैं और फिर इसके बाद देखते हैं कि क्या करना है। आप लोग बने रहिए ब्लॉग में।
तो चलिए इसके बाद ना फटाफट से मैं यहाँ पास बना लेती हूँ पराठे। चाय बन गई है जैसे कि बताया, और कुकर आप लोगों को सामने दिख रहा होगा क्योंकि हमारे जो व्यूवर्स हैं ना बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं। फिर आ, तो मैं पहले ही बता देती हूँ कि कुकर रखा, कल दाल जैसे कि हमने रात में बनाई थी और दाल बच गई थी, काफ़ी दाल बच गई थी, थोड़ा सा ना ज़्यादा मेरे से बन गई थी। तो दाल मैंने ऐसे कुकर में रखी रहने दी कि वो हम अभी तो सुबह नहीं खाएंगे, दोपहर में वही कुकर मतलब को दाल को गर्म कर लेंगे, अच्छे से तड़का लगा लेंगे फिर से घी का और जीरे का, वही दाल हम यूज़ कर लेंगे दोपहर में, क्योंकि फालतू में दाल दा, फेंकना भी सही नहीं है। तो उसी को ना गर्म करके खा लेंगे। तो यहाँ पास पराठे बस बन चुके हैं, लास्ट पराठा पराठा है और चाय भी बन गई है। तो इनको मैं चाय ना छान के दे के आती हूँ और बाकी का ना फटाफट से मुझे थोड़ा सा साफ़ करना है जो ये स्टील की रैक है, तो इसे इसमें मैं तेल रखती हूँ। बाकी की चीज़ें ना तो जो नीचे वाला एरिया ना तेल हाँ बहुत ज़्यादा गिरता है, क्योंकि जो कंटेनर हैं तेल के ना बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। आप लोग अगर लेने के लिए ऐसा सोच रहे होंगे तो कभी मत लीजिएगा। मैं ले ली हूँ तो उनको यूज़ कर रही हूँ, मगर जैसे स्टील के आते हैं ना तो स्टील वाले मैंने बहुत बार देखे, मगर एक लीटर का ना मिल ही नहीं रहा, वो आधा हाफ लीटर का मिलता है, क्योंकि हाफ लीटर का तेल फिर उसमें कितना आएगा। तो मैंने दो तीन बार देखा था डी मार्ट में कि एक लीटर का मिलेगा तो लेके आऊँगी, पर एक लीटर वाला तेल ना डिब्बा मिलता ही नहीं है। तो देखते हैं जब भी मिलेगा तो लेके आऊँगी, क्योंकि डिब्बों से ना बहुत ज़्यादा तेल गिरता है और मुझे ना तीन चार से चार चार या पाँच दिन में ना पेपर चेंज करना ही पड़ता है उसका। तो जब मैंने नीचे वाला रैक का पेपर चेंज किया तो फिर ऊपर वाले का ही मैंने चेंज कर दिया, लगे हाथ कि ये भी हो ही जाए।
और फटाफट से ना सारी चीज़ों को फिर से मैंने व्यवस्थित रख दी। पहले मैं तेल ना ऊपर रख रही थी, फिर नहीं, अच्छे से जमा नहीं तो मैंने फिर नीचे ही रख दिया उसको। और यहाँ पास चाय वाय बन गई, नाश्ता वास्ता पानी सब बन गया है, फटाफट से सब साइड में कर देते हैं और लगते हैं सफाई में। इसके बाद सबको नाश्ता वास्ता करवाने के बाद लग गई हूँ। रखी हुई थी मलाई दो तीन दिन से काफ़ी मतलब इकट्ठा हो गई थी तो बाहर फ्रिज का रख दिया था। तो अच्छे से जम जाती है क्योंकि फ्रिज में ठंडा वैसे भी है और फ्रिज में रहती है ना मलाई तो अच्छे से जम नहीं पाती है। तो एक दो दिन के लिए मैंने बाहर रख दिया था तो अच्छे से जम गई है। फटाफट से ना इसका मक्खन बना लेती हूँ। तो दो मिनट करीब तीस सेकंड के आसपास में ना इसका मक्खन बन गया था। बहुत जल्दी बिल्कुल भी वक्त नहीं लगता है कि इसको मतलब मक्खन बनाने में टाइम लगेगा, बिल्कुल भी नहीं। बस मैंने एक कढ़ाई ले ली है और उसमें मैं मक्खन फटाफट से ना निकाल लेने वाली हूँ और ठंडे पानी से ना अच्छे से धुलाई कर लूँगी। तो यहाँ पास को, यहाँ पास मैंने आप लोगों को ना पास से दिखा रही थी कि मतलब बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, ना ठंडा पानी ना गर्म पानी, किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। हाँ ठंडे पानी से मैं धुलाई इसलिए कर लेती हूँ मक्खन को, जो उसमें एक्स्ट्रा ना मट्ठा, लस्सी जो भी आप बोलते हैं रह जाती है ना तो फिर घी पकने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। वैसे ठंडे पानी से आप धुलाई कर लो, जो एक्स्ट्रा मक्खा मट्ठा होता है ना, वो निकल जाता है तो बिल्कुल भी पकने में ना टाइम नहीं लेता है। इसके बाद घी को मैंने रख दिया है पकने के लिए और अब आ गई हूँ यहाँ पास, क्योंकि कल सब्जी भाजी शाम को आई थी, करीब रात में लेके आए थे या नौ बजे के आसपास कहीं बाहर से। तो मैंने सब्जी भाजी सब ऐसे ही रख दी थी, कुछ भी साफ़ नहीं किया था। तो अब यहाँ पास ना फटाफट से मैं वही करने वाली हूँ कि सारी सब्जी ना छाँट के रखने वाली हूँ, क्योंकि मेथी है, पालक है, धनिया की पत्ती, सारी चीज़ें हैं ना, और इनको छाँटने में काफ़ी टाइम भी लगता है और अगर छाँटेंगे नहीं तो फिर सड़ भी जाती है, ख़राब भी हो जाती है, क्योंकि कुछ पत्ते होते हैं ना जो एकदम गीली गीली सी पालक रहती है तो छाँट के रख दो तो सही रहता है। तो यहाँ पास पहले मैं सारी सब्जियाँ निकाल लेती हूँ और फिर सारी सब्जियाँ निकाल के फिर माँ मतलब पूरा घर का काम कंप्लीट करने के बाद धुलाई करके रख दूँगी, अच्छे से सूख जाएँगी। अब सूख जाएँगी तो कुछ सब्जियाँ फ्रिज में लगा दूँगी और कुछ सब्जियाँ हैं कि बाहर ही रखूँगी, क्योंकि इतनी ज़्यादा ठंडी पड़ती है और फ्रिज ठंडा तो सब्जियाँ गल जाती हैं। जैसे कि लौकी वौकी इस टाइम में रख दो ना तो वो अजीब से ख़राब हो जाती हैं। तो लौकी हो गई, अदरक हो गई, मैं फ्रिज में नहीं रखती। हाँ, टमाटर हो गया, गोभी हो गई और पालक हो गई, मेथी, इस सारे पालक मेथी को ना पॉलीथीन में बांध के रखो, काफ़ी टाइम तक चल जाती है। तो चलिए इसके बाद इसमें ना जब से दिवाली से मैंने निकाली थी कॉलिन, तो इसी में मैंने मैट ना रख दिया था। और ये क्या है कि सोफ़े में थोड़ी सी जगह रह जाती है जहाँ से चूहा घुस जाता है इसमें, तो इसको फ़िलहाल यहाँ से ना मैं हटाने वाली हूँ ताकि इसमें ना चूहा ना घुसे। अगर घुस जाएगा सारी चीज़ों को ना कट कर देगा। ये रखे हुए हैं कुशन कवर, तो मैं सोच रही थी कि पहले इनको ना अभी यूज़ कर लेती हूँ, फिर हम कहा चलो रहने देते हैं, कभी फिर काम आएंगी, नहीं रखी रहेंगी तो। और यहाँ पास मैं चेक कर रही थी कि सच में चूहा घुसा या काटा वाटा तो नहीं कुछ चीज़, मगर कोई भी चीज़ ख़राब नहीं किया था। आ, मतलब नहीं घुसा ही नहीं होगा क्योंकि इसमें हम बिस्तर डाल के रखते हैं ना, तो शायद ना गया हो। तो चलिए, क्योंकि एक छोटा सा चूहा दिखता है आजकल और पता नहीं रात ही में दिखता, दिन में पता नहीं कहाँ क्या चीज़ नुकसान कर रहा है, समझ में नहीं आता।
चटाई तो इसी में हम रख देंगे, बाकी की चीज़ मैं रख के आती हूँ बेड में और इसको कर देते हैं बंद। इसके ऊपर मुझे फिर से ना बिस्तर डालना, हटा के अच्छे से मैंने साफ़ सुथरा मुझे करना था। तो जब सारा हटाया भी तो ये वाला भी काम मैं ख़त्म ही कर लेती हूँ, क्योंकि मैं बहुत दिन से सोच रही थी कि अगर चूहा कट कर देगा ना तो सारी चीज़ें बर्बाद हो जाएँगी। तो चलिए इसको मैंने हटा लिया है। इसके बाद जो ये बेड है अंदर बेडरूम का तो इसमें ना ठंडी वाले जैसे कि हो गई रजाइयाँ, कंबल मैं रखती हूँ तो फ़िलहाल अभी सब बाहर निकले हुए हैं। अभी तो पूरा खाली ही पड़ा हुआ है तो इसी में अभी मैं फ़िलहाल ना रख देती हूँ, क्योंकि इसका अभी कोई यूज़ नहीं है। और कॉलिन बिछाने के लिए कहीं जगह ही नहीं है। हॉल है, हॉल में जैसे कि हम अंदर बाहर आने जाने में ना स्लीपर्स कोई पहना है, कोई शूज़ पहना है तो उसी के ऊपर आना जाना फिर वो ख़राब हो जाएँगी, इसीलिए मैंने डाल के नहीं रख दी। या तीज ऊज में डाल लेती हूँ या दिवाली विवाली में निकाल लेती हूँ, या कुछ ऐसे ही कि जब मतलब कुछ यू आ, कुछ हुआ तब मैं निकाल के बिछा लेती हूँ। तो चलिए यहाँ पे मैंने रख दिया, फटाफट से ना बिस्तर ठीक ठाक कर देती हूँ। ये है टीवी यूनिट के ऊपर का एरिया, तो इसमें हम बहुत सारी चीज़ें रख दी हैं ना, सामने से दिखती हैं और वो अच्छी भी नहीं लगती हैं।
तो यहाँ से ना सारी चीज़ों को मैं हटा दूँगी जो एक्स्ट्रा ऊपर से पॉलीथीन दिखती हैं और मतलब स्थायी रख दूँगी। तो ये रखी हुई हैं दिवाली की टिकिया और तो मैं अच्छा जैसे देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें ना यहाँ से हटा के दिख दूँगी, अच्छा भी नहीं लगता है है सामने से दिखती हैं तो कोशिश मैं करूँगी पूरा खाली कर दे, इसको भी हटा दूँगी और जो छाता रखा हुआ है छतरी इसको भी हटा दूँगी। बाकी चीज़ें ना रैकेट हो गए और ये पत्थर रखा हुआ है ना चाकू को तेज़ करने के लिए है तो वो रखा रहेगा क्योंकि ये स्थायी हो गया है, यहाँ पास कोई भी ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और ना दीवारों में बहुत ज़्यादा गंदी हो गए, जिसे आप लोगों ने देखा कि जाले टाइप से लग गए थे। अभी फ़िलहाल मैं उसको ना साफ़ करने वाली हूँ। पहले इसके बाद मैं बच्चों के रूम में आ गई हूँ, तो फ़िलहाल ना टेबल टूबल बच्चों ने खुद ही साफ़ कर ली थी, रह गए थे साफ़ करने के लिए बिस्तर, तो कंबल वम्बल ना फोल्ड फाल्ड कर देती हूँ। और फिर लगती है आज ना पूरे घर का मुझे जाला भी निकालना है, हल्का हल्का सा जाला पूरे घर में दिख रहा है तो वो भी अच्छा नहीं लगता, जाले नहीं रहना चाहिए घर में। तो आज वही करने वाली हूँ फ़िलहाल, क्योंकि नाश्ता पानी का काम करवाने के बाद आराम से मैं अपना करूँगी। बारह एक बज जाएँगे, इसके बाद फिर लंच वंच की तैयारी देखती हूँ कि क्या बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पास तो चलिए गद्दे को मैंने सामने खसका के पूरा और बेडशीट ठीक कर दी है और बस रह जाएगा झाड़ू लगाना, पोछा लगाना, तो जल्दी जल्दी से करने वाली हूँ। और बेडरूम का मैंने फ़िलहाल जैसे कि मैंने वहाँ कुछ सामान रखा था तो वहाँ का मैंने ठीक ठाक ही कर दिया, बस रह गया यहाँ का हॉल का भी ठीक ठाक हो गया है। बस बिस्तर तो सारे रूम के ठीक होते हैं और अब लगते हैं झाड़ू लगाने में, क्योंकि झाड़ू लगाने में आधे घंटे के आसपास टाइम लग जाता है, पूरा घर से अंदर से लेके बाहर तक झाड़ू लगाना पड़ता है। और आज तो मुझे थोड़ा सा जाले भी झाड़ने हैं तो ऑफकोर्स थोड़ा सा और टाइम लगने वाला है।
और मैं इस सब में क्योंकि लंच की मुझे फ़िलहाल चिंता नहीं है कि दाल बनी हुई है, सिर्फ मुझे चावल बनाना है, तो फटाफट से ना चावल बन जाएगा, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। और इसके बाद मैं शुरू कर बच्चों के रूम में थोड़े बहुत जाले निकाले हैं। इसके बाद रूम में हॉल में आ गई। यहाँ पास जैसे अभी आप लोगों को मैंने थोड़े टाइम पहले दिखाया भी था कि काफ़ी गंदा हो गया है। और यहाँ पास मैं देख रही थी ना कि दूर से समझ में जो पर्दा लगा हुआ है ना, इसकी रॉड ना टेढ़ी लगी हुई है, तो अच्छा नहीं लग रहा था। तो मैं ये बोल रही थी कि अगर ये अगल बगल ना घरों में काम चलेगा तो मैं इसको सही करवा लूँगी। और अच्छे से जाला निकाल दिया मैंने, क्योंकि दीवार में ना बहुत ज़्यादा समझ में आ रहे थे और सीलन भी इस दीवार में थी, पहले से थी कि जब बगल वाला घर बना था ना तब यहाँ सीलन आ गई थी, तो वो ना समझ में आने लगा है कि उसमें मतलब पेंट करवाने के लायक हो गया है, एक बार पुताई करवाने के लायक। तो देखते हैं, अभी तो फ़िलहाल होने वाला नहीं है क्योंकि इसमें ना थोड़ा सा रेड कलर ही करवाना है हमें। ये रेड कलर है मगर देखने में ऑरेंज टाइप से लगता है थोड़ा सा। और अच्छे से दीवार उवाल झाड़ देती हूँ और और इसके बाद फिर kitchen में थोड़ा सा मार मारना है जाल। हॉल में ना ज़्यादा मुझे समझ में आ रहा था, बाकी के तो थोड़ा थोड़ा ही समझ में आ रहा था और एकदम कॉर्नर कॉर्नर में मिल भी नहीं रहा था और वहाँ ही ज़्यादा लगा हुआ था। तो चलिए इसको जल्दी से झाड़े जाला झाड़ लेती हूँ और इसके बाद फिर झाड़ू लगाती हूँ। तो चलिए अंदर से झाड़ू मैं लगा के लेके आई हूँ, बस यहाँ लास्ट का मार देती हूँ। सोच रही हूँ कि थोड़ा सा धुलाई कर दूँ, पर मौसम ऐसा है ना कि बिल्कुल भी अगर धुलाई कर दिया तो सूखने वाला है नहीं और फिर सूखेगा नहीं तब को गंदा हो जाएगा। तो जो धुलाई वाला सिस्टम है ना वो ख़त्म। कल देखेंगे और किसी बच्चे स्कूल भी चले जाएँगे तो थोड़ा सा ना शांति रहेगी घर में, अंदर बाहर जाने वाला कोई नहीं रहेगा। तो कल सोचूँगी धुलाई के लिए, आज तो मैं स्किप कर कर देती हूँ और अच्छे से झाड़ू लगा लेती हूँ। और तो आज मैंने ना कोशिश की थी थोड़ा सा डिफरेंट वीडियो बनाऊँ, क्योंकि अधिकतर ना मेरी वीडियो होती है kitchen की, क्योंकि kitchen में ना मुझे लगता है कि ज़्यादातर काम होता है। ऑफकोर्स हाउस वाइफों का, का अधिकतर काम होता है, कहीं बाहर जाना तो डेली होता नहीं कि बाहर की वीडियो बनाऊँ। तो मुझे भी लगता है ना जब मैं अपनी खुद की वीडियो ना एक बार जैसे अपलोड करने के पहले मैं चेक करती हूँ, कभी-कभी होता है ना कि वीडियो नहीं चलती, रुक जाती है, कभी-कभी साउंड नहीं आता या कुछ भी गड़बड़ी हो जाती है, तो अपलोड करने के बाद ना एक बार ज़रूर मैं देखती हूँ कि कहीं कुछ मतलब गड़बड़ी तो नहीं है। पर जब देखती हूँ ना तो ऐसा लगता है कि मैं kitchen की वीडियो ना ज़्यादा शूट करती हूँ, पर क्या है कि kitchen में ही ज़्यादातर काम होता है।
HELLO FRIENDS, तो अभी वक्त हो चुका है करीब साढ़े ग्यारह बजे के आसपास या बारह ही बज गए होंगे और पूरा घर का काम निपट चुका है। तो चलती हूँ नहाने के लिए फटाफट से और फिर रखती हूँ खाना बनने के लिए। तो दाल मेरी ना कल की ही बच गई थी बहुत सारी, तो उसी को ना रख दी हूँ गरम कर, मतलब हो जाएगी, सिर्फ चावल बनाऊँगी गरम गरम और फिर करते हैं लंच। और पूरा घर का जो भी काम था संडे का morning ऑफकोर्स थोड़ा सा लेट शुरू होता है,
संडे रूटीन है आज का। तो चलिए चलते हैं नहाने के लिए। इसके बाद फटाफट से चावल बनाती हूँ और फिर सबको देती हूँ लंच। काफ़ी टाइम हो गया है, वैसे भी अभी नहाना और बनाते बनाते डेढ़ बजे का टाइम हो ही जाएगा। तो चलिए। और इसके बाद एक करीब ना तीन बजे के आसपास का टाइम होगा, थोड़ा सा ज़्यादा भी हो सकता है, साढ़े तीन के या तीन, ये तो मुझे याद नहीं है। और क्योंकि मौसम ना ख़राब होने लगा था, थोड़ा सा हल्की हल्की जब मैंने इस कपड़े सुबह फैलाए थे तो हल्की हल्की धूप जैसे समझ में आ रहा था, पर अभी ना इतनी ज़्यादा हवा भी चल रही थी और ऐसा मौसम कर लिया था जैसे कि बारिश होने लगेगी। तो कपड़े तो हमारे सूख कल ही सूख गए थे, मगर हल्के हल्के थोड़ा थोड़ा मतलब गीले समझ में आ रहे थे, तो आज मैंने डाल दिया, अच्छे से सूख गए हैं। और अब निकाल लेती हूँ क्योंकि अगर थोड़ा भी बूंदाबांदी हो जाएगी ना तो कपड़े पूरे ख़राब हो जाएंगे और फिर ना पूरे घर में कपड़े कपड़े ही दिखते हैं और सूखते नहीं तो कपड़े तो फिर अच्छा भी नहीं लगता। तो इसीलिए मैं टाइम से ही कपड़े निकाल लेती हूँ क्योंकि आज तो कुछ भी नहीं धुले हैं, कल के ही सारे कपड़े थे। क्योंकि बच्चों के ड्रेस होते हैं तो धुलना ही पड़ता है और हवा अच्छी खासी चल रही है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, समझ में आ रहा है और उतनी ज़्यादा ठंडी ठंडी एकदम हवा चल रही थी। तो चलिए फाइनली कपड़े हमारे निकल गए हैं, बस इनको रह गया है फोल्ड करने के लिए। तो चल के आराम से बैठेंगे या थोड़े टाइम के बाद फिर फोल्ड करूँगी, निकल गए हैं कपड़े। और फिर लंच वंच का टाइम मतलब लंच हमारा हो चुका था, काफ़ी टाइम पहले ही हो गया था। बस इसके बाद थोड़े टाइम बैठे थे, फिर बर्तन थोड़े हैं से मैंने साफ़ कर लिए थे, कुकर और एक कढ़ाई रह गई है। तो इस सब्ज़ी भाजी ना धुलाई करना है और इसके बाद सारे बर्तन धुल के जो आज का दोपहर वाला रूटीन है वो भी ख़त्म होता है। उससे पहले सब्जियां जो मैंने साफ़ की थी ना, तो पालक वालक ना बहुत अच्छे से सूख गई हैं, तो इनको मैं पॉलीथीन में डाल के रख देती हूँ ताकि ना पालक ख़राब ना हो। मुझे, मैं अक्सर यही करती हूँ कि सब अच्छी सब्ज़ी मतलब छाँट के और पालक हो गई, मेथी हो गई, धनिया की पत्ती हो गई, इस सारी चीज़ों को पॉलीथीन में बांध के रख देती हूँ और अच्छे से दो तीन दिन के लिए बिल्कुल भी नहीं ख़राब होती है। जैसे अभी हम फ्रेश रख रहे हैं ना वैसे ही रहती है। तो मैं बांध के रख देती हूँ इनको कि इनको अभी मैं नहीं धुलने वाली, बल्कि सेमी हो गई, टमाटर हो गई, सारी चीज़ों को लेके चलते हैं, धुलाई करते हैं सब्जी भी और जो थोड़े से मेरे बर्तन भी हैं उनको भी। तो बाकी सब्जी मैं ले गई हूँ, आलू गोभी सॉरी।
HELLO FRIENDS, अभी तीन बजे के आसपास का टाइम हो चुका है, हम लोगों का लंच हो चुका है और बस सारी सब्जी भाजी मैंने वहाँ पास रख दी है धुलने वाली, बाकी का तो पॉलीथीन में इसे बांध के रख दी है क्योंकि पालक और मेथी अच्छे से सूख गई थी तो मैंने रख दिया ताकि ना ख़राब ना हो, काफ़ी दिन तक पालक चल जाती है। तो चलिए फटाफट से बर्तन धोते हैं, सब्जी धुलाई करती हूँ और इसी के साथ ना इस वीडियो को यहीं पास ख़त्म भी करूँगी। तो कैसी लगी आप लोगों को मेरी आज की वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा और फिर मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में।